हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Wah simple में। कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और उसमें मैंने आपको बताया था किसी भी बैंक का एटीएम कार्ड अगर आप मंगवाना चाहते हैं विथ photo, अपना photo लगवाकर, तो आप कैसे मंगवा सकते हैं। जनरली जो हम लोगों का एटीएम कार्ड होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। हालांकि यहाँ पर फ्रंट कैमरा है तो आपको उल्टा दिख रहा होगा, ठीक है, इस तरीके से दिखता है। यहाँ पर जो ये वाइट है, यहाँ पर आपको अपना photo अगर लगाकर मंगवाना चाहते हैं या अपना फैमिली photo लगवाकर मंगाना चाहते हैं, ताजमहल का photo, फ्लावर का photo या फिर कोई सा भी आपका चॉइस वाला photo आप इसमें लगवाकर मंगवाना चाहते हैं तो आप मंगवा सकते हैं। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन वहीं पर बहुत सारे लोग ने मुझे कमेंट्स किया था कि सर एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एटीएम कार्ड विथ photo वाला एटीएम कार्ड हम कैसे अप्लाई करें। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एसबीआई का एटीएम कार्ड आप photo वाला कैसे मंगा सकते हैं। सबसे पहले तो ज़रूरी बात आपको बता दें, यदि आप इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो ही आप यहां पर photo वाला एटीएम कार्ड मंगा सकते हैं। अब आप ये मत बोलना कि हम इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ नहीं करते, आज के दौर में सभी इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ करते हैं। अगर आप नहीं जानते तो हमारे चैनल को विजिट कर देख लीजिए किस तरह से इंटरनेट बैंकिंग जो है एक्टिव करना है, ठीक है। बहुत ही आसान है और आपको रखना भी चाहिए। बहुत शॉप में या किसी को पैसे ट्रांसफ़र करना है, बिल पेमेंट करना है, रिचार्ज करना है, बहुत जगह पर काम आता है। आपको मैंने बता दिया कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंटरनेट बैंकिंग आपके पास है तभी आप photo वाला एटीएम कार्ड मंगा सकते हैं। दूसरी बात, आप एटीएम जो एसबीआई का है उसमें अपना photo नहीं लगा सकते हैं। जो दूसरे बैंकों का मैंने एटीएम बताया था उसमें आप अपना photo लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पर एसबीआई वालों ने अभी अपडेट नहीं किया है पूरी तरह से। सिर्फ और सिर्फ रैंडमली यहाँ, यानी कि जो एसबीआई के तरफ से फ्लावर्स के कुछ कुछ एनिमल्स के जो पिक दिए गए हैं उसमें से ही आप बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट कर सकते हो, आप गैलरी से सेलेक्ट नहीं कर सकते। ये ये थोड़ा सा इसमें दिक्कत है। हालांकि फ्यूचर में इसको अपडेट कर दिया जाएगा, आप अपने photo के साथ भी एटीएम मंगा सकोगे, जिसके लिए 200 कुछ रुपए का आपको चार्ज भी देना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं स्क्रीन पर किस तरीके से आपको एटीएम photo वाला अप्लाई करना है। आइए स्क्रीन पर सीख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सर्च बार में आपने टाइप करना है SBI, सिंपली सर्च कर देंगे और सबसे ऊपर में ही आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा, online S B I dot com. आप सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। आपकी आसानी के लिए लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। पर्सनल बैंकिंग यहाँ पर लिखा गया है तो आप इस पर लॉगिन करेंगे और यहाँ योनो आए, ठीक है, तो आप पर्सनल बैंकिंग पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद ये एक नया पेज पर आपको लेकर चला जाएगा। तो देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एक नया पेज में मुझे लेकर आ गया है। अब यहाँ हम कंटिन्यू टू लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद यहाँ अपना यूज़र नेम, पासवर्ड और ये जो कैप्चा आपको दिख रहा है, इस कैप्चे को फिल करके यहाँ लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जो आपका एसबीआई का यूज़र आईडी पासवर्ड है वो फिल करेंगे। इस वक्त हम अपने एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं। इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसके रिगार्डिंग हमने पहले भी वीडियो बना दिया है, बैलेंस कैसे चेक करना है, डिपॉजिट कैसे करना है, सारा कुछ हमने वीडियो बना दिया है, तो आप जाकर विजिट कर लीजिए चैनल को और देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ऊपर में आपको my account, payment transfer, bill payment, fixed deposit, e tax और ई सर्विसेज का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपने क्या करना है, ई सर्विसेज पर यहाँ पर एटीएम कार्ड सर्विस पे क्लिक कर देना है। तो चलिए एटीएम कार्ड सर्विस पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ आप अपने एटीएम कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं, यहाँ आप अपने एटीएम कार्ड का पिन जनरेट कर सकते हैं और यहाँ पर नया जो एटीएम कार्ड होता है उसका एक्टिवेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर request ATM and debit card इस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे, उसके बाद इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर डेबिट कार्ड है और माई कार्ड है, ठीक है। तो डेबिट कार्ड नहीं, माई कार्ड पर आपको क्लिक करना है, तभी आप जो है photo वाला मंगा सकते हैं एटीएम कार्ड। यहाँ पर आप अपने एटीएम कार्ड में जो नाम चाहते हैं वो नाम टाइप करेंगे और यहाँ पर कार्ड का टाइप दिया गया है SBI card international, image debit card, master card है और यहाँ पर वीज़ा कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम वीज़ा कार्ड वाला सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो प्राइमरी अकाउंट है उसका नंबर दे दिया गया है, आप कार्ड में जो नाम चाहते हैं वो नाम यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद टाइप ऑफ कार्ड है, यहाँ पर रजिस्टर्ड एड्रेस यानी पासबुक में आपका जो पहले से एड्रेस रजिस्टर्ड है, आप अगर उस पर मंगाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। यदि आप उस पर नहीं मंगाना चाहते हैं, कोई नया एड्रेस देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके नया एड्रेस भी भर सकते हैं। फिलहाल हम यही एड्रेस पर चाहते हैं और यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए इस पर क्लिक करके सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर दो तरीके से ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पर वन टाइम पासवर्ड है और यहाँ पर प्रोफाइल पासवर्ड है। आपके पास अगर प्रोफाइल पासवर्ड है, आपको याद है, तो आप प्रोफाइल पासवर्ड पर क्लिक कर प्रोफाइल पासवर्ड डालेंगे। यदि नहीं है तो आप यहाँ पर ओटीपी वाला पर क्लिक करेंगे, जो एसबीआई बैंक के साथ आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उसमें एक ओटीपी जाएगा। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। ओटीपी हमने डाल दिया है। अब सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। देखिए कार्ड जो है आपका कुछ इस तरीके से बनकर आएगा और आप इसमें से जो सा भी इमेज चाहते हैं वो यहाँ पर रेंडमली सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो सा भी आपको अच्छा लगता है, जो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट इतना दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से।
यहाँ पर दिया गया है। फ्लावर्स का है, एनिमल्स का अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप एनिमल्स का भी दे सकते हैं, जैसे मोर है यहाँ पर, और भी बर्ड्स हैं और वगैरह, यहाँ पर बहुत कुछ है, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। उसके बाद नेचर का चाहते हैं तो नेचर का भी यहाँ पर दिया गया है। थोड़ा सा अलग तरह का लगेगा कार्ड आपके जब जेब में होगा तो, ठीक है। और यहाँ पर इस तरह का भी दिया गया है देखिए। और यहाँ पर आप देखते हैं तो लैंडस्केप में भी दिया गया है, यहाँ पर आ, समुद्र वगैरह का भी है, अच्छा लग रहा है देखने में। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा कमी है कि इसमें अपना फ़ोटो भी देना चाहिए था और बैंकों की तरह। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे और 200 कुछ रुपये का आप पेमेंट को आपको काटना पड़ेगा, यानी बैंक जो है आपसे 200 कुछ रुपये काट लेगी यहाँ पर, ठीक है। तो बस मैं आपको इतना ही बताऊंगा। हालांकि ये फ्लावर वाला जो एटीएम कार्ड है मैं नहीं मंगाने वाला। अगर आप चाहते हैं, आप शौकीन हैं तो आप मंगवा सकते हैं। I hope, आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को कर दीजिए जल्दी से लाइक, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो को और फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Take care and bye bye. एक चीज़ मैं और बताना भूल गया फ्रेंड्स, आपको जैसे ही वन टाइम वहाँ पर ओटीपी जाता है, आप यहाँ से कंटिन्यू करें या ना करें, आपका दो सौ पंचानवे रुपया आपका अकाउंट से ही काट लिया जाता है। जैसा कि हमारे मोबाइल में मैसेज आ गया और हमारा दो सौ पंचानवे रुपया काट लिया गया। तो अगर हम यहाँ से अब इसको ऑर्डर नहीं भी करेंगे तो भी हमारा जो पैसा है वो कट गया है। अब वो रिटर्न आएगा नहीं आएगा इसके बारे में मैं नहीं जानता। तो यदि आप इसको मंगाना चाह रहे होंगे तभी आप जो है पासवर्ड फिल कर आगे बढ़िएगा, अन्यथा आप नहीं जाइएगा, नहीं तो आप मेरी तरह नुकसान में आ जाओगे। जैसे हम मंगाना नहीं चाह रहे थे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपको दिखाने के लिए यहाँ पर दो सौ पंचानवे मेरा अकाउंट से कट भी गया, तो अब मजबूरन मुझसे मुझे जो है इसको ऑर्डर करना पड़ेगा। तो बस इतना ही। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ये इन्फॉर्मेशन लोगों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी जान सकें।